राज्य में चुनाव का बिगुल बज चुका है। सभी क्षेत्रीय, राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टियाँ आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर रणनीति बनाने में जुट चुकी हैं। विधानसभा परिसर के अतिथि निवास में छोटी बड़ी छह राजनीतिक पार्टियों ने एक साथ मिलकर बैठक की और तीसरे मोर्चे की तैयारी की। बातों बातों में इन पार्टियों ने मौजूदा महागठबंधन को कमज़ोर बताया, लेकिन गठबंधन में शामिल होने की इच्छा भी कहीं नज़र नहीं आई।
झारखंड की समस्याओं के बारे में गहन विचार विमर्श हुआ और तीसरा मोर्चा बनाने पर भी गहन विचार विमर्श हुआ। आज विचार विमर्श हुआ है, इसके क्रियान्वयन के लिए आगे और भी बातचीत होगी, लेकिन आज एक गंभीर बातचीत इस पर शुरुआत हुई है और हम संदेश देना चाहते हैं विपक्ष के नेताओं को भी या विपक्ष की पार्टियों को भी कि वो वास्तविक मुद्दों के साथ जो लोग रहे हैं उनके साथ मिल के राजनीति करें, नहीं कि मुद्दों को छोड़ दें।
तो ये ताकत को, जनशक्ति को मजबूत प्रदान करने के लिए झारखंड में तीसरा राजनीतिक विकल्प यानी भाजपा विरोधी को ऐसे ताकत बनाया जाए जो महागठबंधन के नाम से जो लोग प्रयासरत हैं उनसे भी हमारी अपील है कि ये, ये पर्याप्त नहीं है। दो चार गो राजनीतिक पार्टी अपना निहित स्वार्थ के लिए कुछ नेताओं को सीट आवंटित करने के लिए चुनाव जीतने के लिए नहीं, केवल इस, इस, इस सत्ता परिवर्तन के साथ व्यवस्था परिवर्तन के लिए चुनाव लड़ा नहीं जाए, बल्कि व्यवस्था परिवर्तन के लिए भी चुनाव लड़ा जाए और केवल सत्ता की राजनीति ना किया जाए बल्कि संघर्ष का भी जन आंदोलन की जो तैयारी हो रहा है उसको एकजुटता किया जाए।
पूर्व विधायक सूरज सिंह बेसरा की अध्यक्षता में विधानसभा परिसर के अतिथि निवास में हुई इस बैठक में भले ही कोई बड़े जनाधार वाली पार्टी ना हो, लेकिन सभी दावेदारों की अपने अपने क्षेत्रीय समर्थन प्राप्त है। इसमें कई पूर्व विधायक के तौर पर अपनी भूमिका निभा चुके हैं। वहीं अब तक महागठबंधन की गांठ भी कमज़ोर नज़र आ रही है तो छोटी जनाधार वाली पार्टियाँ महागठबंधन का सहारा लेकर अपना जनाधार बढ़ाने में जुटी हुई हैं।
गठबंधन है और इस गठबंधन में बहुत जो है सो कम पार्टी, मतलब दो चार पार्टी मिल करके अपना जो गठबंधन का जो एक नीति अपना रहे हैं। हम चाहते हैं कि बृहद गठबंधन बने, बृहद गठबंधन बने, बड़ा गठबंधन बने, जिसमें तमाम झारखंड के ऐसी संघर्षशील पार्टी जो झारखंड की लड़ाई से लेकर के झारखंड की जनता के और आवाम की लड़ाई को सदन से सड़क तक लड़ते रहे हैं, उनको शामिल करके और संघर्षशील ताकतों के बिना जो है सो आप भाजपा को परास्त नहीं कर सकते।
हम लोग को विचार विमर्श हुआ, अगले रणनीति तय होगा। मैं भी अपने केंद्रीय नेता से बात करूँगा, इस विषय के रखूँगा और तीसरा मोर्चा का जो प्रस्ताव आया है उस पर हम लोग गहन विचार विमर्श अगले बार में करके घोषित करेंगे।
बीते लोकसभा चुनाव के परिणाम बीजेपी को प्रोत्साहित करते हों, लेकिन ये कहना सही नहीं होगा कि क्षेत्रीय समस्याएँ नहीं हैं। लोकसभा चुनाव में एक चेहरे पर चुनाव लड़ा गया। क्षेत्रीय समस्याएँ क्षेत्रीय चेहरों के मिलने के बाद ही सामने आ सकेंगी। इसे लेकर बीजेपी ने भी कहीं ना कहीं टिकटों की उलटफेर शुरू कर दी है।
पूरी तौर पर झारखंड में एंबुलेंस यहाँ का माने गठबंधन के पक्ष में है।
और गठबंधन चाहते हैं, क्योंकि मुझे बीजेपी को सत्ता से दूर हटाना है, सत्ता से बाहर करना है। आगे हम तीसरा फ्रंट में हमारी पार्टी, चूंकि हम हमारी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है, हमारा पार्टी का महामहिम जो ममता दीदी हैं, हमारे यहाँ का प्रभारी हैं, यहाँ का जो बात हुआ है हम अभी आप अपने पार्टी के अंदर ले जाएंगे, हैं, और निश्चित तौर पर इस पर विचार होगा।
तय हुआ कि झारखंड में थर्ड फ्रंट की शक्ल में एक सियासी ताकत सामने लाया जाए, ताकि जिन लोगों ने समाज के आवाज़ को दबाने की कोशिश की है उसके खिलाफ एक मजबूत ताकत विकल्प बन करके सामने आए। और उसी को लेते हुए आज एक्स एमएलए सूर्या सिंह बेसरा की दावत पर हम लोग सब आए हैं।
झारखंड की राजनीति का इतिहास अगर पलट के देख लिया जाए तो पिछले पांच साल से पहले सिर्फ उलटफेर ही नजर आएगा। एक बार फिर शायद ऐसा हो सकता है अगर सब दांव जो लगाए जा रहे हैं वो दांव सही फिट बैठ गए। लेकिन अब देखना यह होगा कि किसकी झोली में आखिर आता क्या है। आयुष, News11, रांची।